हेलो, कैसे हैं आप सब? Today in this class we are going to read poem It's Raining in My Bedroom. आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे poem It's Raining in My Bedroom जो लिखी है Kenn Nesbitt ने। तो स्टूडेंट्स शुरू करते हैं। It's raining in my bedroom मतलब मेरे bedroom में बारिश हो रही है या मेरे bedroom में इतना ज्यादा पानी टपक रहा है कि ऐसा लग रहा है कि बारिश हो रही है। It's raining in my bedroom, it's been this all week. मेरे bedroom में पानी टपक रहा है, बारिश हो रही है और यही हाल लगभग पूरे एक वीक से है। I think the upstairs neighbours plumbing might have sprung a leak. फिर वो कहते हैं कि मुझे लगता है कि अपस्टेयर्स नेबर्स प्लम्बिंग, ऊपर रहने वाले पड़ोसी की पाइपलाइन में कुछ लीकेज है। They may be on vacation, शायद वो छुट्टियों पर हैं। They must be out of town, या फिर वो शहर से बाहर हैं। And all the while my bedroom rain continues pouring down, और जब तक वो शहर से बाहर रहेंगे, छुट्टी पर रहेंगे, तब तक मेरे bedroom में लगातार बारिश होती रहेगी, पानी टपकता रहेगा। My shoes have gotten soggy, मेरे जूते सॉगी यानी मॉइस्चर आने की वजह से, नमी होने की वजह से गीले हो गए हैं, मेरे जूते गीले हो गए हैं। My bed is growing mould. Mould कहते हैं जो सॉफ्ट ग्रीनिश ब्लैक कलर की हल्की सी काई सी जम जाती है, ज्यादा गीलापन नमी होने की वजह से जो काई सी जम जाती है उसे कहते हैं मोल्ड। तो यहाँ पर पोएट लिखते हैं कि मेरे बेड पर भी काई सी जम गई है, सॉफ्ट ग्रीनिश ब्लैक कलर का हो गया है वो। A pond is forming on my floor, और मेरे bedroom के फर्श पर इतना पानी गिर गया है कि एक तालाब बन गया है। It's all so wet and cold that frogs have started spawning. अब इतना गीला और इतना ठंडा हो गया है फर्श कि उस पर स्पॉनिंग कहते हैं अंडे देना, फ्रॉग्स ने अंडे देना शुरू कर दिया है। An otter wandered through with salmon splashing upstream. एक बिलाव इधर उधर सैल्मन के साथ घूम रहा है और ऊपर की ओर उड़ रहा है।
And some guy in a canoe, और कुछ लोग, कैनो कहते हैं डोंगी को, एक छोटी सी बोट, तो कुछ लोग बोट में भी घूम रहे हैं, इतना पानी भर चुका है मेरे कमरे में। Now waves are growing larger, और अब लहरें और बड़ी होती जा रही हैं। यहाँ पर लहरें तो समुद्र में उठती हैं, लेकिन ये इमेजिनेशन है कि इतना पानी है कि लहरें कमरे में भी बढ़ती जा रही हैं। The weather's turning grim, और मौसम खराब होता जा रहा है। A tide is rising rapidly, तेजी से एक टाइड कहते हैं ज्वार को, जो पानी में ऊंची ऊंची लहरें उठती हैं, तो टाइड भी उठ रहा है। I am glad that I can swim, फिर पोएट लिखते हैं लेकिन मुझे खुशी है कि मैं तैरना जानता हूँ, मैं तैर सकता हूँ। My parents call the plumber, और फिर वो कहते हैं कि मेरे पेरेंट्स ने प्लम्बर को बुलाया, पाइपलाइन ठीक करने वाले को बुलाया। He is nowhere to be seen, वो कहीं भी नहीं मिल रहा है। Does anybody know where I can buy a submarine? क्या कोई जानता है कि मैं कहाँ से सबमरीन यानी पनडुब्बी खरीद सकता हूँ? पनडुब्बी जो पानी के नीचे भी चलती है। इतना पानी भर गया है कि पोएट कहते हैं कि मैं पनडुब्बी खरीदना चाहता हूँ, क्या कोई जानता है कि पनडुब्बी कहाँ मिलेगी? So students, this was the poem written by Kenn Nesbitt. This is all imagination. I hope you all have understood. If you like the video, don't forget to press on like, comment, share this video with your classmates and friends. And if you are new to the channel, please press on subscribe button. See you soon. Till then, bye-bye. Have a good day.